नमस्कार बच्चों, आज का हमारा पाठ है Meera. इसमें हम आज अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न देखेंगे। तो इसमें पहला हमारा प्रश्न है, Meera किसको अपना सर्वस्व मानती है और क्यों? इसका उत्तर इस प्रकार से है कि Meera कृष्ण को अपना सर्वस्व मानती है। क्यों मानती है? क्योंकि उन्होंने कृष्ण को बड़े प्रयत्नों से पाया है, वे उन्हें अपना पति मानती हैं। सेकेंड हमारा इसमें प्रश्न है कि Meera कृष्ण प्रेम के विषय में क्या बताती हैं? Meera कृष्ण प्रेम के विषय में बताती हैं कि उसने अपने आंसुओं से कृष्ण प्रेम रूपी बेल को सींचा। अब वह बेल बड़ी हो गई है और उसमें आनंद के फल लगने लगे हैं। तीसरा प्रश्न है कि Meera के रोने और खुश होने का क्या कारण है? Meera भक्तों को देख करके प्रसन्न होती हैं, यानी कि जब वो कृष्ण भक्तों को देखती हैं तो उन्हें खुशी होती है, तथा संसार के अज्ञान और दुर्दशा को जब देखती हैं तो उन्हें रोना आता है। फोर्थ प्रश्न है, कृष्ण को अपनाने के लिए Meera ने क्या-क्या खोया? कृष्ण को अपनाने के लिए Meera ने अपने परिवार की मर्यादा और समाज की लाज को खोया है।